News Tak अब नए अंदाज में।
जब आप सिगरेट खरीदते हैं तो उसके पैक पर साफ साफ लिखा होता है कि धूम्रपान सेहत के लिए खतरनाक है, लेकिन इसके बावजूद भी आप स्मोकिंग कर रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि देश में हर साल स्मोकिंग करने की वजह से करीबन 45 लाख लोग हर साल मर जाते हैं। इनमें ज़्यादातर लोग दिल की बीमारियों के शिकार होते हैं, जिनकी उम्र 40 साल से भी कम होती है। लेकिन एक ऐसा देश भी है जहां आप जिंदगी भर अब सिगरेट नहीं खरीद पाएंगे। जी हाँ, देश है न्यूजीलैंड, जहां की पीएम जेसिंडा आर्डर्न अपने कड़े फैसले लेने के लिए जानी जाती हैं। अब जेसिंडा आर्डर्न तंबाकू उद्योग पर कड़ी कार्रवाई करने जा रही हैं, जहां देश के यूथ कभी भी सिगरेट खरीद ही नहीं पाएंगे। लेकिन ये नियम कैसे काम करेगा और क्या ऐसे नियमों से सिगरेट का नामो निशान ही न्यूजीलैंड से और दुनिया से खत्म हो जाएगा? आइए समझाते हैं आपको इसी वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ श्रेया बहुगुणा और आप देख रहे हैं News Tak. 9 दिसंबर को न्यूजीलैंड सरकार स्मोकिंग को लेकर एक अनूठी योजना लेकर आई, जिसके मुताबिक 14 साल या उससे कम उम्र का कोई भी युवा जिंदगी भर सिगरेट नहीं ले पाएगा। इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि 2073 में जब यही 14 साल का बच्चा 60 साल का होगा तो भी इसे सिगरेट लेने का न्यूजीलैंड में तो अधिकार बिल्कुल नहीं होगा। दरअसल न्यूजीलैंड ने यह फैसला अपनी आदिवासी आबादी माओरी को बचाने के लिए लिया है। अब सवाल उठता है कि 14 साल की उम्र ही क्यों? सरकार की दलील है कि टीनेज यानी कि 13 साल ही एक ऐसी उम्र होती है जब बच्चों को कोई भी अच्छी या बुरी आदत लगती है। एग्जाम्पल आपको न्यूजीलैंड का ही बता देते हैं। न्यूजीलैंड में छियानवे प्रतिशत लोग जो स्मोकिंग करते हैं उन्हें स्मोकिंग की लत 25 साल से पहले पहले लगी। सरकार ने ये घोषणा की है कि न्यूजीलैंड में सिगरेट खरीदने की मिनिमम एज साल दर साल बढ़ती रहेगी, यानी कि 2020 में अगर 18 साल से ज़्यादा उम्र के लोग सिगरेट खरीद सकते हैं तो 2021 में सिगरेट खरीदने की मिनिमम उम्र 19 साल होगी। न्यूजीलैंड के स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर आयशा वेराल। उन्होंने देश की जनता को संबोधित करते हुए बताया कि नए कानून के हिसाब से स्मोकिंग की कानूनी उम्र हर साल बढ़ती जाएगी ताकि न्यूजीलैंड की आने वाली पीढ़ी को स्मोकिंग मुक्त बनाया जा सके। उन्होंने कहा कि हमारे नागरिकों के हेल्थ के लिए ये एक ऐतिहासिक दिन है। न्यूजीलैंड की आबादी तकरीबन 50 लाख है, यानी कि 50 लाख की आबादी वाले इस देश में साल 2008 के बाद जन्मा कोई भी बच्चा सिगरेट या तंबाकू उत्पाद अपने पूरे जीवन भर में कभी नहीं खरीद सकता। माना जा रहा है कि यह कठोर कानून अगले साल 2022 से लागू हो जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर आयशा वेराल ने यह भी कहा है कि हम ये सुनिश्चित करना चाहते हैं कि युवा कभी भी स्मोकिंग करना शुरू ही ना करे। इस कानून के जरिए तंबाकू बेचने वाली दुकानों की तादाद को भी कम किया जाएगा। यही नहीं, सिगरेट में मौजूद निकोटिन के लेवल को भी सिगरेट से धीरे-धीरे घटाया जाएगा। न्यूजीलैंड की सरकार के मुताबिक न्यूजीलैंड में 15 साल तक के ग्यारह दशमलव छह फीसदी युवा सिगरेट पीते हैं।
इसे आप आसान भाषा में ऐसे समझ सकते हैं कि न्यूजीलैंड में 100 में से 11 बच्चे जो 15 साल से कम उम्र के हैं वो स्मोकिंग करते हैं। हालांकि एक्सपर्ट्स इस आंकड़ों को 29 प्रतिशत बताते हैं, यानी कि 100 में से 29 बच्चे जो 15 साल से कम उम्र के हैं वो स्मोकिंग करते हैं। लेकिन क्या Smoking Ban करने के लिए कड़े नियम लाने वाला न्यूजीलैंड क्या दुनिया का पहला देश है? तो जवाब है नहीं। 2010 में हमारे ही पड़ोसी देश भूटान ने भी तंबाकू पर पूरी तरह से बैन लगा दिया था। हालांकि तंबाकू के ब्लैक मार्केट को देखते हुए इस पाबंदी को आंशिक रूप से उठा लिया गया था। लेकिन क्या ऐसे बैन से न्यूजीलैंड वाकई में दुनिया का एक ऐसा देश बन सकता है जिसकी एक पीढ़ी स्मोकिंग करती ही ना हो? आपको क्या लगता है? हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर बताइए। मंडे टू फ्राइडे मैं इसी तरह की वीडियो आप तक लाती रहूंगी। अगर आप भी किसी टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं।